पालक और मटर की सबजी जो खाने में बहुत स्वाद लगती है एक हःड रेसीपी के पहले या कहती हो हूं मजए ठेस्टी खाना भाना बहुत अच्छा लगता है। तो यह देखिए है। मैंने पालक को बॉइल कर लिया है। ऐसे कटकरके उसी पानी में उसको बॉइल कर रिया है। मैंने हल्दी अ नंक इसमें कुछ नहीं डाला है। इस यह ओल लिया है सबजी बनाने के लिए हींग है तू पिंच हम हींग उस करेंगे वन टीस्पून जीरा है वन टेबल स्पून धनिया पाउडर है सॉल्ट नमक एज पर टेस्ट है वन टीस्पून कश्मीरी रेड चिली पाउडर है और मैं यहां आपको देखाना चाहूंगी मै मैंने मटर को पहले से बॉल करना रख दिया है बहुत कम पानी के साथ वन पींच मैंने इसमें शुगर डाली थी और यह मटर जो हैं फ्रेश हैं सॉफ्ट हुए हैं अब हम इनकाल लेते हैं सबसे पहले हम यह सभी इखटा मिक्सी में पीस लेंगे यह रेसिपी आसान बनान तो हम चेक करते हैं इसको यह देखे इस टाइप का ही पेस्ट बन गया है बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है इसमें से क्योंकि अद्रक लहसुन सब है तो आई अब हम इसको फ्राइ करते हैं 2 टेबल स्पून हम इसमें ऑई डाल रहे हैं आप घी में भी बना सकते हैं और इसको गरम होने देते हैं जब तक ऑई गरम हो रहा है हम इसमें हैंड ब्लेंडर से इसको मिक्स करते हैं यह ब्लेंडर को मैं आपको पहले दिखा चुकी हूं यह बहुत अच्छा है बॉस का है और बहुत ही बढ़िया है यह तो देखिए आप सेम बरतन में हमें मिक्सी में नहीं करना पड़ा और सेम बरतन में हमने यह ग्राइंड कर लिया है ऑएल गर्म हो गया है हम इसमें डालेंगे जीरा और उसके साथ ही डालेंगे एक पिंछ हीन एक से दो पिंछा की उसकर सकते हैं और जीरा जले नहीं उसके साथ साथ हम डाल देंगे तो यह टमाटर, आद्रक, लैसुन और प्याज का पेस्ट और इसको हम भूलेंगे बहुत अच्छी तरह से, मीडियम गैस पर, इसमें डालेंगे हम नमक, धनिया पाउडर, और यह रेड चिली, रेड चिली और ग्री चिली जो है, यह लाल मर्च और हरी मर्च, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, अगर घर में कोई नहीं खाता है, कम खाता है, तो आप स्किप कर सकते हैं, और ज़्यादा लेता है, तो ऐड़ कर सकते हैं, वाकि ये लाल जो मिर्च है वो मैंने कलर वाली कश्मीरी मिर्च ली है ये देखिए भूनना शुड़ू हो गया है स्लो टू मीडियम फ्लेम पर ही आप इसे भूने आप यहां पर इसको ढखकर भी भून सकते हैं यानि आराम से जब इसका ओइल छोड़ देगा क्योंकि मसाला अच्छा भूना होगा तभी वो टेस्टी लगेगा तो इसको हम ढखकर पकाते हैं थोड़ी देखिए चेक कर लेते हैं यह देखे भूनना शुरू हो गया है ओइल छोड़ना शुरू कर दिया है लेकिन अभे हमें इसको थोड़ा सा और पकाना है तो हम क्या करेंगे पहले इसमें मटर डाल देंगे यह जो बॉइल की हुई मटर है इनको डाल देंगे पानी हम निकाल चुके है इनका और आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट अब्डेट जो है वह आपको पहुंच सकें आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए अब हम इसको थोड़ा सा ढखकर फिर से पकाएंगे चेक कर लेते हैं और यह दिखिए बहुत अच्छे से मसाला जो है पक गया है इतना हमें भी देख लेना है कि ओईल सेपरेट होना शुरू हो गया है और टेस्ट भी खुश्बू भी आने लगी है अब टेस्ट करके भी देख सकते हैं इस समय थोड़ा समय इसमें डाल रही ह और अब हम इसमें डाल रहे हैं यह पालक जो हुमने ग्राइंड करके रखा है और इसको करेंगे हम अच्छे से मिक्स देखिए कितना ग्रीन पालक है बिल्कुल परफेक्ट और यह आफ केजी पालक है, यानि दो बंच मैंने लिये थे और उनको मैंने अच्छे से वाश करके, मिट्टी वगरा साफ करके, उनको जब मैंने ब्लांच किया है, बॉइल किया है, तो इसको अच्छे से मिक्स करते हैं हम, आशा करती हूँ, आपको मेरी रेसिपी पसंद आ आप कमेंट के जरी जरूर बताईए मुझे कि आपको कैसी लग रही है, या आपको कोई अगर नई रेसिपी चाहिए, आप चाहते हैं वो सीखना, तो जरूर लिखेगा, मैं ट्राइ करूंगे उसको बनाने की, यह देखिए क्योंकि ग्रीन ही मटर है, और ग्रीन ही यह है, तो ऐसे इसमें मिक्स हो जाते हैं मटर, तो मैंने इसलिए थोड़े से मटर अलग से रखे हैं, गार्मिश करने के लिए वैसा आप भी कर सकते हैं, ताकि बुस्रे को देखते ही पता लग जाए, कि यह पालक और मटर की सबची है, थोड़ा सा नमक इसमें मुझे कम लगा, जालने के बाल, तो मैंने चखने के बाल, तो मैंने दुबआरा से थोड़ा सा नमक एड किया है, ऐसा आप भी कर सकते हैं, और अब हम इसको घयस को दीमा कर देंगे, और इसको 2-3 मिनट तक के लिए पकाएंगे, अब हम इसको चेक करते हैं, और ये देखिये, बॉil होते काफी टाइम हो गया है, अब हम इसमें एड करेंगे, टेस्ट एन्हेंसर, अपना देसी घी, देसी काउ घी, एक चम्मच, पकने के बाद एड करें आप, बहुत अच्छी खुश्बु आती है, बटर डाल कर भी आप सर्व कर सकते हैं, ये देखे, पोरफेक्ट, बहुत अच् इसमें टेस्ट नहीं करेंगे, तब तक आपको नहीं पता चलेगा, तो अब करते हैं, इसकी प्लेटिंग, आप जैसी चाहें, वैसे रख सकते हैं, ये दिखे, अब हम करते हैं, इसकी प्लेटिंग, अब मैं इसमें एड कर रही हूँ, ये बॉयल कियों मटर, क्योंकि जो इसमें हम देखते हैं ना बंते हैं तो वह mixed हो जाते हैं मैंने बहूत बार देखा ए अच्छे नहीं लगा रहे हैं बनाकर से शीरव करने में पता नहीं करता है कि वह पालक मटर है क्या तो यह आप व्हुंच कर सकते हैं कि आप उपर से मटर डेकोरेट कर दीजिए अंदर तो आपने डाले ही है तो एकदम देखते ही लगेगा कि यह पालक और मटर की रेसिपी है Thank you so much for watching तो देखे मैंने जगे चेंज किये क्योंकि वहां लाइट का रिफलेक्शन पढ़ रहा था तो नहीं अच्छे से कलर वगड़ा पता चल रहा था यह देखे यह देखे कितना अच्छा पालक बनाया है चपाती के साथ खाईए पराटे के साथ खाईए और एंज्वाइ झालक बनाया है